हेलो एवरीवन, chataka rasoi में आज हम बनाएंगे बहुत ही कम समय में बनने वाला और बहुत ही टेस्टी सा nashta. तो इसके लिए सबसे पहले हमने यहाँ लिए है शिमला मिर्ची और प्याज, और ये मैंने लिया है एक आलू जिसे मैंने मैश कर लिया है, बॉइल्ड आलू है ये। अब ये जो शिमला मिर्ची और प्याज है इसे हम चॉपर में डालकर बारीक बारीक चॉप कर लेंगे। अगर आपके पास चॉपर ना हो तो आप इसे चाकू की मदद से भी बारीक बारीक चॉप कर सकते हैं। ये देखिए, आपको इस तरह से शिमला मिर्च और प्याज को काट लेना है छोटे-छोटे टुकड़ों में। और यहाँ मैं यूज़ करूँगी आधा टमाटर, एक नहीं सिर्फ आधा टमाटर लेंगे और इसे भी हम बारीक बारीक काट लेंगे। अब सबसे पहले हम एक स्टफिंग तैयार करेंगे। उसके लिए हम कढ़ाई में डालेंगे थोड़ा सा ऑयल और इसे हीट होने देंगे। जैसे ही ये हीट हो जाए इसमें डाल देंगे हम राई, मस्टर्ड सीड, और इसमें अब हम डाल देंगे शिमला मिर्च और प्याज, और इनको हम हल्का सा भूनेंगे क्योंकि शिमला मिर्ची और प्याज को हमें पूरी तरह से नहीं गलाना है। एक हरी मिर्ची बारीक कटी हुई मैंने इसमें डाल दी है और अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे जिससे कि ये सब्ज़ी जल्दी से गल जाए। और ये देखिए, अब मैंने इसमें डाल दिया है उबला हुआ मैश किया हुआ आलू और टमाटर। ये सभी चीज़ें डालने के बाद हम इसमें डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक, और ये है एक स्पाइसी चाट का मसाला, धनिया पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर और गरम मसाला। थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाला है हमने कलर के लिए। और इन सभी मसालों को डालकर हम अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेंगे। तो बस ये फटाफट से हमारी एक स्टफिंग, यम्मी सी स्टफिंग बनकर तैयार है। इस पर थोड़ा सा हरा धनिया हम डाल देंगे और ये देखिए फाइनली स्टफिंग हमारी तैयार है। अब हमें क्या करना है, अब हम लेंगे ब्रेड, और ब्रेड के ये जो साइड कॉर्नर्स होते हैं इन्हें हम एक चाकू की हेल्प से हटा देंगे। और ये देखिए, सबसे पहले हमें क्या करना है, ये ब्रेड लेकर इसे बेलन की हेल्प से बेलना है, एकदम फ्लैट कर देना है। ये देखिए, जिस तरह से हम चपाती बेलते हैं ना, इस तरह से आप इसे बेलकर एकदम फ्लैट कर लीजिए। और आपको जितने भी ये स्नैक्स बनाकर तैयार करने हैं आप उतने ब्रेड स्लाइस लीजिए और उन्हें पहले सबसे पहले इस तरह से फ्लैट करके तैयार कर लीजिए। ये देखिए, अब ये जो हमारी ब्रेड है ये अच्छे से हमने फ्लैट कर ली। अब हम सबसे पहले इस पर लगाएंगे हरी चटनी। सर्दियों में तो हरी चटनी हर घर में रहती है और ये nashta बनाने में हरी चटनी आप ज़रूर इस्तेमाल करिएगा। ये देखिए, हरी चटनी लगा दी है हमने। अब हम इस पर लगाएंगे थोड़ी सी टमाटो केचप। आपने ब्रेड रोल, ब्रेड सैंडविचेस बहुत बार खाए होंगे, पर आज जो nashta हम बना रहे हैं ना वो स्वाद में बहुत ही टेस्टी होता है और इन सभी चीज़ों से हटकर होता है। इसे ना ही हम तलेंगे और बहुत ही कम ऑयल में हम इसे बनाकर तैयार करेंगे। ये देखिए, अब मैंने अभी जो स्टफिंग तैयार की थी वो इसमें बीच में रख दी है स्टफिंग को आपको सेंटर में रखना है। और ये देखिए, ये थोड़ा सा मैंने मोज़रेला चीज़ यूज़ किया है। चीज़ अगर आपके पास घर में ना हो तो आप इसे सिंपल भी बना सकते हैं, पर चीज़ के साथ इसका टेस्ट थोड़ा ज़्यादा आता है तो मैंने चीज़ के साथ बनाया है। ये देखिए, अब धीरे धीरे आपको इसे रोल कर देना है। ये देखिए, अब सेकंड वाला हम तैयार कर लेते हैं। इस पर भी हमने चीज़ डाल दिया है और धीरे धीरे प्रेस करते हुए आप इसे इस तरह से रोल कर दीजिए। जब भी आप ये नाश्ता बनाएं तो सबसे पहले इस तरह से आप सारे रोल्स बनाकर तैयार कर लीजिए। ब्रेड रोल तो आपने बहुत खाए होंगे, अब एक बार ये वाले रोल भी आप ज़रूर ट्राई करिएगा। ये देखिए, यहाँ मैंने टोस्ट पैन लिया है, आपके पास ना हो तो आप नॉर्मल तवे पर भी इसे बना सकते हैं। ये देखिए, टोस्ट पैन को गर्म करके मैंने थोड़ा सा इस पर ऑयल लगाया है, क्योंकि हम इन्हें डीप फ्राई नहीं करेंगे, ना ही हम इन्हें शैलो फ्राई करेंगे। बहुत ही कम ऑयल के साथ हम इसे बनाकर तैयार करेंगे। और ये देखिए, थोड़ा सा ऑयल लगाकर हम इसे अच्छी तरह से सिकने देंगे। थोड़ा सा ऑयल हम ऊपर से भी लगा देंगे इस पर, बहुत ज़्यादा ऑयल नहीं, सिर्फ थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे। और अब हम इसे पलट देंगे। ये देखिए, कितना बढ़िया तरीके से ये हमारा नाश्ता बनकर तैयार हो चुका है। इसी तरह से आपको इसे दोनों तरफ से सेक लेना है। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ऐसी ही हेल्दी और टेस्टी recipes मैं आपके लिए chataka rasoi में जल्दी जल्दी लाती रहूँगी। ये देखिए, अब इसे हम अलट पलट कर दोनों साइड से बहुत ही अच्छी तरह से सेक लेंगे। ये देखिए, आप देख सकते हैं कितने कम ऑयल में हमने ये कितना नया और कितना टेस्टी नाश्ता बनाकर तैयार किया है, जो कि बच्चों को तो पसंद आएगा ही और बड़ों को भी बहुत पसंद आएगा। ये देखिए, अभी हमारा नाश्ता बनकर तैयार है। इसी तरह से आप सारे रोल्स बनाकर तैयार कर लीजिए। ये देखिए, अब मैं आपको दिखाती हूँ ये अंदर से कितना टेस्टी है। ये देखिए, चीज़ भी बहुत अच्छी तरह से मेल्ट हो चुका है इसमें। आप ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करिएगा। आप सुबह के नाश्ते में, शाम के नाश्ते में कभी भी ट्राई कर सकते हैं। आप अपने मेहमानों को भी बनाकर खिलाएंगे तो ये उन्हें बहुत पसंद आएगा। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।